आरम कीजी महापूजा और विनाश कीजी उस काली शक्ती का अमें छुपने की जरूरत नहीं है मंदाकनी बस थोड़ा और से पर पदला लिये दिना हम लोग कही नहीं जाएंगे मैंने तो छपपन भोग नश्ट कर दिया था फिर ये पूजा कैसे आरम हो गई शिमारू के नई वडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें अभी भी इस महल पर काली शक्तियों का प्रकोफ है चलिए बाबा, टाकिनी हो या चुड़े, अब इस महल से बगाना ही पड़े गाउने क्या, महल अधरश्य है? इसका मतलब है कि गाउवा लोग के महल दिखा ही नहीं देता है अख, हमें विश्वास नहीं हो रहा है कि उस डाकनी में इतनी शक्ति है, कि उसने हमारे इतने बड़े महल को अधरश्य कर रखा है सुनेना, आज तुम्हारी वज़े से हमें इतना बड़ा सच पता चला है इसके लिए हम तुम्हारे उपकार, उपकार? नहीं, यह तो मेरा धर्म है चांतियो सुनेना, हमने स्वेम देखा है कि गाउवाले कैसे अपना सुख दुख अपने परिवार उं मित्रों के सब पाड़ते है और हमेशा से ऐसे मित्र की कमी हमारे जीवें में रही है और आज हमें लगता है कि वो कमी पूरी हो गई है हम? आज से तो हमारी पत्नी ने हमारी अच्छे मित्र भी हो सबसे अच्छी हम? तो सुन लो मित्रता में क्रोद का कोई स्थान नहीं होता और अच्छे मित्र एक दूसरे का ध्यान भी रखते है और एक मुसरे पर भरोसा भी करते हैं तो आज सिकरो कम और इतने प्यारे मित्र पर उस्जा करेगा भी कौन और एमारे जीवन मे आने के लिए तुममारा भग भान्यवाद सुनेनने ल़ाद कर कहां है अपनों को दन्यवाद भी बिल्कि अपनों पर तो अधिकार जताते हैं अधिकार? अच्छा तो अधिकार तो आज हम अवश्य जताएंगे कल रात को तो पता नहीं कैसे हमें बहुत जल्दी नेंद आगे थी पर आज रात को हमारा सोने का इरादा बिल्कुल नहीं एक बात बताएं सुनें ना शर्म से गुला भी ये चैरा मैं और भी आकर सख लगता है माची देख रही है माँ कहा है माँ वो रही पर तुम हमें छोड़कर ऐसे नहीं जा सकती हो जाका रही हो पुझा की तयारी कर दे समय प्रज्वालित कीजिये यादेवी सर्वभूते शुमा अम्वे माता रूपे नुसंस्थिताम नमस्ता से नमस्ता से नमस्ता से नमो नमहा अम्वे माता की जार्ज्व पुझा की तयारी कर दी है अगर आपको कुछ चाहिए तो मुझे बता दीजेगा बिटिया यह सब तो ठीक है अब महा प्रसाद के भोग पे लिए शुद्चपन भोग ले आओ परन्तु ध्यान रहे महा प्रसाद पवित्र होना चाहिए वा किसी के द्वारा स्पर्ष नहीं होना चाहिए जी बाबा मैं पूरा ध्यान दूँगी और महा पूजा का प्रसाद मैं अपने हाथों से बनाऊंगी बस आज अम्बे मा की महा पूजा अच्छे से संपन हो जाए तथास्त मा इससे पहले गयों के साथ कोन की तरह हम भी पिस जाए यह से भाग लेते हैं नहीं कनक इतनी तकलीफ सही हम लोगों ने बस थोड़ा और से पर बदला लिए दिना हम लोग कही नहीं जाएंगे पर पर इस बाबा से कैसे बचेंगे पचेंगे कनक देख ले ना हम लोग पचेंगे होग बनाना है ना महा प्रसाथ के लिए तो देख कैसे बनेगा यह अंछुआ पवित्र भोग अंबे मा खब भोग बनाने में जो आनन्द है वो कोई और काम में कहां ए अंबे मा आज की महपूजा सफल हो जाए और अधिराज को उंगी असली मा मिल जाए अब ना कोई अंदर आपाएगा और ना ही कोई भोग को हाथ लगा पाएगा यह आफद भी अकल की अंदी है द्वार पर ताला घर को इंसान से सुरक्षत रखने के लिए लगाया जाता है मुझ जैसी डाकनी को रोपने की ताकत इस मामुली से ताले में नहीं जाए इतना सारा भोजन इससे देखकर तो मुझ से लाठा पकरी है प्रानिमाब एकाती मिठाई खानू भोजन नहीं भोग है जोडएले कबसे भोग खाने लगी? अब लगाती रहना अपनी अम्बे मा को चपन भोग पता नहीं क्यों जब भी मैं इस चित्र पर देखता हूं तो हमारे रिदे में अजीब सी अचल होती है मा का चित्र है ना मा और बच्चे का अरिष्टा तो सासू की डोर से बंदा होता है अधिराज तब ही तो कहते है मा सब की जगा ले सकती है पर उनकी जगा कोई नहीं ले सकता उच्छाहे हमारी आंखु की सामने हो या ना हो उनका अषिर्वाट सदेव हमारे साथ रहता है सुने न, तुम्हें अपनी मा की बहुत याद आती होगी न? नम चाहते है कि हमारी मा तुम्हें मा की तरह प्याड करे ताकि तुम्हारे जीवन में उकमी पूरी हो सके। हम जानता हैं कि शुरुवात से तुम्हारे और हमारी मा के रिष्टे में कड़वाट आ गई है। पर हमें पूरा विश्वास है कि वो कड़वाट जल्द ही मिटास में बदल जाएगी। क्योंकि हमारी मा का रिदय है ही समंदल सा विश्वार। अधिराज को अंदा विश्वास है उस डाकिनी पे। पताने आज जब बापा डाकिनी का सत सामने लाएंगे। तो अधिराज कैसे सेहन कर पाएगा। कहां खुई? कहां खुई? मैं यही सोच रही हूँ। आप काववालों से जाकर बात क्यों नहीं करते इस महल के बारे में। उन्हें उनके आधर शाजा साहब के बारे में जानने का पूरा अधिकार है। आखिर गाववाले राजा साहब की जीवन का एहमिसा रहे है। तुम्हारी सोच कितनी उची है, हम जाएंगे गाववालों से भात करेंगे। तुम माँ का कहल रखना तुम माँ का कहल रखना। करेवालों का अधिर कॉर्ण के पाववा यहां नहीं करते हैं। कर दूच का शब मोहर्द आरंभ हो चुका है। शब मोहर्द आरंभ हो चुका है। सुने ना बिट्लिया से कही है कि वोग सामागरी ले आए। दूच कर थे जाए है। है अम्बेमा, यह सारा भौक नष्ट हो गया. मैं चानती हूँ, यह सब कुछ उस ठाकीनिका किया दरा है. पर अब मैं क्या करूँ? मुझा का मुरत भी शुरू हो चुका है. इतने कम समय में इतना सारा भौक कैसे बनाऊंगी? हम कौन हैं? कहां से आये हैं? यह प्रशन आप सब ने हमसे कई बार पूचे हैं. और आज, हम आप सब को इन ही प्रशनों के उत्तर देने आये हैं. हम आपके स्वर्गिये राजा साहब के सुपुत्र राजकुमार अधिराज है. हम यह कैसे माल लें? और क्या? कोई कुछ भी आकर बोलेगा, हम आल लें के? हमने तो पहले ही सुना है कि राजा साहब के बेटे की मौत हो गई है. और यहां तो कोई महल भी नहीं है. तो जिए राजकुमार कहां से आगया? हम नहीं मानते तुम्हारी इस बात को हाँ, हम नहीं मानते हम सब। वो बाबा भी कह रहे थे, कि महल भार से तिखा ही नहीं दे था. इस का मतलब महल पर सचमेकाली शक्ति का प्रकॉब है. मुझे पूरा विश्वास है, राजकुमार सत्य कह रहे है। इससे पहले कि अधिराजिन गाओं वालों को महल लेकर जाए, मुझे इन्हें रोकना हुआ। जब तक वो महापूजा खत्म नहीं हो जाती, मैं अपनी कख्ष से बाहा नहीं जाओंगी, यह चुप के रहूंगी, चंदलेखा। अमे चुपने की जरूरत नहीं है, मंदाकनी। अब तक तो वो महापूजा कब की भंग भी हो गई होगी। चलो, बाहर चल कर देखते हैं। उस आफद के चेहरे पर पराजाय देखने में बहुत आनन्दा हैगा। चलो, अब तेखना कैसे वो आफद बक्री की तरह में म्याकर कही थी। बाबा, शमा करतीची। महापृषाद नश्ठ हो गया। बाबा, महापृषाद तो नश्ठ हो गया है। पर मैं अपने हाथों से इस पंचामृत को बना कर लाई हूँ। अंबे मा के महापृषाद के लिए। बेटी, चिंता की कोई आउश्यक्ता नहीं। पांच अनमोल द्रव्यों से बने इस पंचामृत से भला। कोई और भोगपदार्थ अधिक पवित्र हो सकता है क्या। अंबे मा को समर्पित कीजिये। बेटी, अस्थान गराण कीजिये। सारी तैयारिया हो चुपी है बेटी, अब पूजा आरंब करेंगे। हाँ बाबा, आरंब कीजिये महा पूजा। और विनाश कीजिये उस काली शक्ती का जिसने इस राजमहल को राजमहल बनाया है। अवस्य। जयर्मा गाली, जयर्मा गाली, जयर्मा गाली, जरना जमाजिवारादी सारे जडार मोसुते मैंने तो छपन भोग नश्ट कर दिया था फिर ये पूजा कैसे आरभ हो गई हम जानते हैं कि आप सब के लिए महल वर्षो से अद्रश्य है क्योंकि उस महल पर डाकनी का प्रकोप है पर अब वो डाकनी का प्रकोप हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा और अद्रश्य महल आप सबको दिखाई देने लगेगा आज हम महल में एक महा पूजा का आयोजन करने वाले हैं और उसी के लिए आप सबको आमंत्रित करने आए हैं और हम आप सब को वचन देते हैं कि आप सब के सामने जल्द ही आपका नया राजा होगा नयाय होगा सम्रत्थी होगी आप सब के जीवन में खुशाली आएगी तो क्या आप सब अपने नय राजा का साथ देने के लिए तैयार हैं? कर दो कर दो कर दो कर दो बुब कर दो माँ! अगर मैं वहाँ गया तो यह मुझे भी खतम कर देगा अब शदीराज को रोकू तो रोकू ऐसे अब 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 स्वाहा स्वाहा तो अब आप सब सुरक्षित है हाँ हम लोग सब बिल्पुल ठीक हैराज assumί게? राजिकुमार, हम सब आपके साथ है और आपके साथ हम पुजा पे सब बिली थोड़े जाएंगे हम सब जाएंगे हम सब जाएंगे हम सब जाएंगे खंड निपातित खंड विपातित मुंड भटा दिपते जय जय आहे महिशासुर मर्दिनी रम्य कपर्दिनी शहेल सुते आयरण दुर्मद शत्रुव धोदित दुरधर निर्जर शक्ति भृते चतुर विचार धुरीन महाशिव दूत कृत प्रमथा धिपते दुर्त दुरीह दुराशय दुर्मत दानव दूत कृतांत मते जय जय आहे महिशासुर मर्दिनी रम्य कपर्दिनी शहेल सुते प्रम भागोत यासिक परने डाकनी खुत हतो रहे साथ-साथ हमारा भी भी नश्करवाई किः चलोच तुम दोनों की हिम्मत कैसे हुई मुझे छोड़ कर भागने की हुई एए पापा ने रक्षा कवच से बांधिया है अब हम इसमेहल से बाहर नहीं जा सकते हैं अब हम क्या करें जंदलेगा हम क्या करें तुमने बहुत अन्याय किये है डाकिनी एक निर्दोष राजा की हत्या करना रानी साहिब को क्यादी बना कर रखना और एक संतान को अपनी मा से दूर रखना तुम्हें तो जितने दंड दिये जाए उतने कम है एक बंदल्स झाहिए आप एक संत्स बार घ्मारिबां और यक झाल झाल